भी चार परसेंट के आसपास की तेजी है। HDFC AMC करीब करीब ग्यारह परसेंट ऊपर शेयर है और ये तेजी हम पिछले कुछ समय से देख रहे हैं। अगर हम UTI AMC की बात करें वैशाली, तो हम देख रहे हैं कि पिछले महीने भर में तीस पैंतीस परसेंट ये शेयर चल चुका है और ये शेयर बहुत ज़्यादा पिटे थे और इसमें अब Recovery आ रही है। आपको क्या लगता है कि ये जो मोमेंटम बना है इस स्पेस में, ये आगे कंटिन्यू होगा और इसमें, इस स्पेस में आपको कौन सा शेयर सबसे बेहतर लग रहा है? अगर किसी को कुछ अगर ट्रेड बनाना हो तो कहां आप, आपकी नजर रहेगी?
सो वेल, uh, मेरा ध्यान HDFC AMC में ही है। uh, ये UTI AMC तो काफी चल चुका है, so I think it is काफी पॉसिबल है दैट यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, बट HDFC AMC में uh, काफी जगह है। सो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बनानी है and for a longer term horizon HDFC AMC better रहेगा, बट फिर भी ये स्टॉक भी काफी चल चुका है। Wait for a dip up to 2050 2030, वहां पे एक एंट्री लेनी चाहिए।
ठीक है, HDFC AMC पर ये व्यू। लेकिन आज देखिए टायर्स भी दौड़ लगा रहे हैं। आप चाहे MRF देखिए, अपोलो टायर देखिए, जेके टायर, यहाँ पर आपको अच्छा मूव देखने को मिलेगा। अपोलो टायर है छह परसेंट की तेजी के साथ इस वक्त कर रहा है ट्रेड और हैवी वेट MRF देखिए साढ़े तीन परसेंट के आसपास का उछाल है। टायर और दौड़ेंगे अभी वैशाली?
देखिए, एक्चुअली ऑटोमोबाइल सेक्टर में अगर हम बुलिश व्यू बनाएंगे तो ऑफकोर्स टायर स्टॉक्स भी चलने चाहिए, बट टेक्निकली वेल प्लेस्ड फिलहाल uh, बालकृष्णा इंडस्ट्रीज है। सो, बालकृष्णा में मेरा व्यू एक ट्रेडिंग के लिए पॉजिटिव रहेगा। एमआरएफ पॉजिटिव व्यू जरूर है, बट काफी चल चुका है। सो, नई एंट्री के लिए मैं फिलहाल ओनली बालकृष्णा पे ध्यान दूंगी।
ठीक है, कृष्ण पे फोकस करने की सलाह है नई एंट्री के लिए। लेकिन आप देखिए आज नतीजों के चलते मुथूट फाइनेंस का मूड खराब है, करीब तेरह परसेंट की गिरावट इस शेयर में दिख रही है और इसके अलावा मन्नापुरम में भी चार परसेंट के आसपास की नरमी है। इनफैक्ट फ्यूचर्स की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा गिरावट हम मुथूट फाइनेंस में देख रहे हैं और ओपन इंटरेस्ट भी काफ़ी ज़्यादा है इसमें मुथूट में। वैशाली, अभी भी शॉर्ट कर सकते हैं क्या मुथूट फाइनेंस को, या फिर अब थोड़ा ज़्यादा हो गया है और अब रिस्क बढ़ जाएगा?
वेल, uh, शॉर्ट के लिए फिलहाल नहीं, because already gap down है और uh, काफी नीचे है, बट I think मेरा व्यू इनफैक्ट मन्नापुरम में बाइंग रहेगा। मुथूट का अवॉइड कर सकते हैं, but Manappuram is comparatively a steady stock, so 102 के स्टॉप लॉस के साथ 115 के बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती है।
ठीक है, इसमें बाइंग के आपके लिए मौके बनते हैं। गिरावट हालांकि चार परसेंट के आसपास की है, लेकिन एक सौ पंद्रह के लक्ष्य के लिए आप इसमें खरीदारी कर सकते हैं। लेकिन।